सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमश्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत स्वागत करता हूँ टेक्टॉक्स की कुर्फिश एपिसोड में और लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्नियूस तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ बागे बटनेस पहले जो पहला अपडेट है वो यह है कि वह यहाँ इंडिया ने हरा दिया ऑस्ट्रिया को अंडर 19 क्रिक्ट वर्ल्ड कप के फाइनल में दोस्तों यहाँ पर जीत गया है वर्ल्ड कप चौथी बार बड़ा मज़ा आता है जब हम हराते है अस्ट्रिया को है फिर पाकिस्तान को किसी भी मैच में मतलब ऑस्ट्रिया को उनकी एटिटूट के वज़ा से और पाकिस्तान का तो आपको मालूमी है तो यहाँ पर इस बात पर एक लाइक बनता है दूसरों पहला अपडेट है वो निकल के आता है यहाँ पर अगर आपके तो अगले अपडेट है वो निकल के आता है, यहाँ पे फेस्बुक के एक पेटेंट को लेके, जो कि फेस्बुक को ये बता पाएगा कि आप अमीर हो या गरीब हो, यार ये बहुत दो कमाल की बात है, मतलब यहाँ पे AI जो है, वो कहां कहां पे लगने वाली है, कि आपकी ज जो एड्स आपको दिखेंगे, शायद फेस्बुक उनसे और भड़िया तरीके से पैसे कमा पाएगा, तो ये है एक नया पेटेंट फेस्बुक के तरफ से, तो अगले अपडेट है, वो निकल के आता है, यहाँ पे वीवो के X30 को लेके, यह फोन भई है, पहले लीक हो गय है, देखेंगे, इतना मनखुश होता नहीं है, आप इसके बर भी क्या सोचते हैं, मुझे बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में, पूसरो अगले अपडेट निकल के आता है, वो है यहाँ पे इनसान के दिमाग के सिगनल को पढ़ने के लिए एक नई स्टेडी निकल के है, वो शायद उन सिगनल के तुरू हम स्टेडी करके डेवलेप कर पाएंगे, जहाँ पे हम दिमाग में क्या हल्चल चल दो उसको मोनिटर कर पाएंगे, तो यह एक बहुती कमाला कॉंसेप्ट है, आगे जलके शायद हम कंप्यूटर्स को भी सीधा हमारे दिमाग से ही यूट्यूब की तरफ से, और यहाँ पर दोस्तो यूट्यूब की CEO सुजन ने ये कहा है, कि वो एकदम अच्छे से मोनिटर करने वाले हैं सभी क्रीटर्स को, और कोई भी अगर इस प्लेटफॉर्म पे कुछ भी गलत काम करता है, तो उसके अगे बहुत strict action लिया जाएगा और यहाँ पर मतलब जो भी policies दोस्तों नहीं बनने वाली हैं, वो काफी friendly भी हैं, लेकिन यहाँ पर SME CEO ये भी कहती हैं, कि उनको चाहिए YouTube एकदम clean, तो अगर कोई कुछ गंदगी फैलाता है, तो उसको एकदम साफ करने की planning चल रहा है YouTube की तरफ से, तो मतलब वो चाते हैं अतलब ये है कि भाईया जो पिक्सल 2 है वो काफी अच्छा perform कर रहा है पिक्सल 1 के comparison में, क्यों पिक्सल 1 कुछ इतना खास phone भी नहीं था, और ऐसे भी पिक्सल 2 ने काफी improvements किये हैं, बहुत अलुक्स को यूज़ करने है, परसनली तो Google बोलता है कि यहाँ पर हमारे जो shipment है डबल, profit यह वारा बढ़ गया है, तो यह एक अच्छी बात है, तो अगला update है, वो निकल के आता है, यहाँ पर जियो की तरफ से जहाँ पर भाईया हो गया ऐसा कि दिसंबर के महीने में, जियो एक बार वापिस से number 1 पर आ गया है, और जो यहाँ पर speed निकल के download की, वो है 25. 25.6 Mbps, हलांकि upload में Vodafone number 1 पर है, लेकिन यहाँ पर यह हर महीने बोलते है, 20 Mbps, 25 Mbps, 21, 22, पता नहीं कितना कितना, आपको वाकई में कितनी speed मिलती है, यार, क्योंकि मैं कभी भी इंडिया आता है, तो मेरे को इतनी speed नहीं मिल पाती है, कभी-कभी कुछ select locations पर भले मिल वरना, लेकिन नॉर्मल में तो यार, 4, 5, 6, 10 मिल जाए, तो बहुत बड़ी बात है, यहाँ पर आपके लिए सबसे बहतर, कौन सा Omolet वो काम करता है, पुछ बताना जरूर नीचे, comments पर आपके speed कितनी आती है, नॉर्मल टाइम्स पे, तो अगला update निकल के आता है, वो है यहाँ पे, Xiaomi के Redmi 5, Redmi 5 Plus को लेके, यह फोन्स चाइना से बाहर निकल चुके हैं, और यहाँ पे आ चुके हैं, मलेशिया में, इंडिया में यह फोन्स कब आता है, वो हम देखते हैं, या फिर इसके अलावा, Xiaomi सिधर Redmi Note 5 लेके आता है, वो भी हम देखते हैं, क्योंकि 18.9 के अ आने वाले हैं, शायद आपको अल्मोस्ट इस साल में सभी में यह स्क्रीन देखने को मिलेगा, दोस्तों, यहाँ पर अपडेट है, वो निकल के आता है, एक बहुत ही अच्छी चीज को लेके, और यहाँ पर इंडिया में, दोस्तों, जो है, Department of Defense Protection, उसने फॉर्म किया है, जहाँ पर दोस्तों, जो लीड है, वो करने वाले हैं, एन्चंदर शेखन, और यहाँ पर दोस्तों, काम होगा, वो होगा, AI के फिल्ड में, मतलब कैसे हम AI को काम में ले सकते हैं, हमारी आर्मी को और स्ट्रॉंग करने के लिए, यह दोस्तों, यहाँ पर काम किया जाएगा तो यह बहुत एक अच्छी बात है, कि हमको वहाँ पर भी चाहिए थोड़ा सा और modernization, जिसके बाद में हम काफी अच्छी टेखनीक्स को काम में लें, और हमारी आर्मी को थोड़ा सा और strong बनाएं, तो अगला अपडेट है, वो निकल के आता है, यहाँ पर अधार के data को ल लीक हो सकता है, या नहीं हो सकता है, या हुआ था है, नहीं हुआ था, हाला कि security जी इतनी मजबूत हो, उतना ही बहतर बात है, लेकिन आप इसकर में क्या सुचते हैं, मुझे बताना जरूर नीचे comments में, दोसरो अगला अपडेट निकल के आता है, वो है आप Reliance Geo के 200% cashback offer क लेके, और यहां पर अगर आप recharge करते है, 398 से उपर का तो आपको मिल जागा 200% cashback, यह अलग-अलग form मिल सकता है, लेकिन अभी तक तो हमने बताने कितनी बार तरेद्र के offers आ गए है, कितनी बार recharge करवा है, बैब आपको हर बार यह बोलता हूँ कि हमको खुद को याद नही करता है, कि हमने पिछले दे चार्ज कप करवाया था, वलेटी कब तक है, अब भी करवाया था, बैनिफिट कब जाके मिलेगा, नहीं मिलेगा, वगर वगर है, तो अभी बस अपडेट है, अगर आपको करवाना हो, तो हब करवा लीजिए, दोस्तों अगला अपडेट हमारा कोई actual manned mission, तो वहाँ पे, कहाँ पे दोस्तों landing कर पाएंगे, कहाँ पे अच्छी सतह landing के लिए, वो दोस्तों आप पता लगाया जा रहा है, इस curiosity rover के जरीए, तो अभी आप देख लो, कि आने वाले maximum miracles है, 10 साल के अंदर दर कुम से कम कोई एक-दू इंसान तो पहुं पिलाल के लिए इतना है दोस्तों, जैहन्द, वन्दे मात रहाँ